जो ग्यानी बोलते थे मंदिर बनाने से कोई फायदा नहीं बाबा विश्णात उनको माफ करें यूपी में दुनिया से आहे टूरिस्ट हिट है पीम सीम की मंदिर एकोनॉमिक्स गजब बदबान जाम और भोले बाबा लगा रही यूपी का बेडा पर जनता बोल रही जजशी राम देखे आप स्कूल बनाईए अस्पताल बनवाईए उसमें कुछ गड़त नहीं है लेकिन भारत जैसे देश में मंदिर बनना भी मैंतरपूर है और पियम मोदी इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते थी और इसलिए उन्होंने देश की मंदिरों का पुनरुधार का जिमा उठा लिया क्योंकि पुरातन काल से हमारी अर्थेवेवस्था का पईया मंदिरों, तेवारों और धार्मिक अनुस्थानों के इर्दिगिर्दी चलता रहा है जहां भी एक छोटा सा मंदिर होता है वहां आगल बगल पचासों दुकाने होती है एक इस्थानी अर्थेवेवस्था पनब जाती है आज भी हमारे धार्मिक असल आर्थिक पईयों को घूमने में मदद करते है जब इलहाबाद का नाम बदल कर प्यागराज रखा गया तब भी लोगों ने बवाल करता था प्यागराज नाम की आकरशन ने दुनिया भर से लोगों को प्यागराज खीच लिया प्यागराज में इंफरस्ट्रक्शर डेवलेप्मेंट पर चार हजार करोड का खर्च आया था प्यागराज में जो कुम हुआ था उसमें करोडों लोग आये और सरकार को 140,000 करोडों से जाधा का राजस्वा मिला मतलब सरकार नी खर्च के 4,000 करोड बदले में 140,000 करोड का राजस्वा आया दूसरा हुदारण बनारस का है महादेव जी की काशी का यहाँ पर पिछले छे सालों में डॉमेस्टिक टूरिस्ट आये 2017 में 69,47,355, 2018 में 60,95,890, 2019 64,47,75, 2020 में 8,47,303, 2021 में 30,75,913, 2022 में 7,16,12,1,277 पिछले एक सालों में काशी में इतने परेटक आये जो 2017 और 21 पांच साल की टूरिस्ट की कुल संख्या से तिगुना परेटक केवल 2022 में बनारस पहुँचे अब आप सोचिए पिछले को सालों में काशी में क्या बदला है वहाँ बैतर सलके हैं, चमकता रिल्वे स्टेशन है, बाजार सुंदर बना दिये गए हैं, गाट साफ कर दिये गए हैं लेकिन जिस एक चीज नहीं काशी में परेटकों को खीचा है, वो है श्री काशी बिशनात कोरिडूर करिडूर बनने के बाद काशी में परेटकों का हुजूम उमर पड़ा है, साथ करोड से ज़ादा डोमेस्टिक टूरिस्ट आए हैं, विदेश्यों की संख्या भी करोडों में हैं, लोग आए होंगे इन्होंने होटल दरमशाला में जगे ली होगी, इन्होंने काशी में खाना पिना खाया होगा, अलग अलग जगे, घूमे फिरे होगे, बनारस की चाय से लेकर चार तक सब खाया होगा, गारी की राएपली होगी, मंदिरों में गए होगे, गाड पर पूजा देखी होगी, फल फूल माला प्रिसात खरीदा होगा नाव की सवारी की होगी ऐसे ही तो घुमता है आर्थिक बहिए हमारे मंदिर हमेशा से ही राजी की अर्थिविवस्ता से जुड़े रही है यह हमारे राज्य और सरकार की राजस्व का बला शुरोत रही है वहीं आम जनता की रोजगारों और कमाई का वड़ा साधन रहे हैं और ये ग्यान प्राप्त करने के लिए आपको जेनियू, ओक्सवोड या हावर जानी की जरूरत नहीं है सावन आने वाला है महाज शिवरात्री पर देख लीजेगा कैसे धर्मादारित आर्थिक पहिया मंदिर वाली अर्थिवेवस्था के दम पर देश की करोडों घर को रोशन करती है हर हर महादियो, ब्यूरो रिपोर्ट, लेडिंग भारत टीवी